जय हिंद और नमस्कार स्टूडेंट्स। आप लोगों का अगर O LEVEL का एग्ज़ाम 12 सितंबर से है और आप आर फाइव का सिलेबस ऑप्ट कर चुके हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने पाइथन इस बार देने की सोची है, तो बच्चों आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को M3R5 यानी पाइथन के Guess paper की अनाउंसमेंट के बारे में बताऊंगा। एक्चुअली होता क्या है, पाइथन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और जैसा कि आप सबको पता है कि आर फोर में सी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी जिसमें कि सबसे ज़्यादा बच्चों की बैक्स रहती थी। पाइथन में भी काफ़ी हद तक प्रोग्राम्स आपको बनाने होंगे, लेकिन इसमें थियरी पोर्शन भी अच्छा खासा है। बच्चों इस Guess paper को आप लोगों की वेबसाइट पे अपडेट कर दिया गया है। यदि आप वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपकी वेबसाइट का जो लिंक आपने नोट्स परचेज करते समय लिया था उसी पर आप देखेंगे Python September guess paper objective और Guess paper सब्जेक्टिव, ये दोनों ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। अब अगर आप ऑब्जेक्टिव पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके सामने पाइथन की ऑब्जेक्टिव वाले पेपर्स चालू हो जाएंगे। ये रहे। अब आप लोग इन पेपर्स को सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्यूशन के साथ साथ हम लोगों ने कोशिश की है कि आपको इनका एक्सप्लेनेशन भी बीच-बीच में मिलता रहे। ध्यान रखिएगा ये Guess paper इंग्लिश में होगा, बिकॉज हिंदी में Guess paper बनाना इतने कम समय में अभी पॉसिबल नहीं हो पाया है। दूसरी चीज़ बच्चों, अगर इसी के साथ साथ आप सब्जेक्टिव के लिए डिसाइड करते हैं तो आपके सामने सब्जेक्टिव का भी Guess paper ओपन हो जाएगा। ध्यान रखिएगा ये Guess पेपर्स भी इंग्लिश और हिंदी में मिक्स्ड है। तो इस Guess पेपर्स में मैंने आप लोगों को क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस और साथ ही साथ पूरा का पूरा पेपर मॉड्यूल आपको बना के दिया है। प्रोग्रामिंग में एक इशू ये भी रहता है बच्चों की इतनी जल्दी आपका हिंदी कंटेंट तैयार हो जाए इतना आसान नहीं हो पाता, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की है कि आप लोगों के लिए हिंदी में कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा अवेलेबल कराया जाए। बच्चों अगर आप लोगों में से कोई ऐसा स्टूडेंट्स है जिन्हों के पास प्रोग्रामिंग करने का अब टाइम नहीं है, तो मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा कि जो इसमें थियरी पोर्शन है उसको ज़रूर अच्छे से पढ़ लें। थियरी पोर्शंस आप लोगों का पाइथन में ठीक-ठाक पोर्शन में आता है जो कि पास करने के लिए सफिशिएंट होता है। तो बच्चों आपको ये दोनों Guess paper आपकी साइट पे अपलोड कर दिए गए हैं, ऑब्जेक्टिव वाला भी और सब्जेक्टिव वाला भी। ध्यान रखिएगा ये Guess पेपर्स आप लोगों ने जो साइट ली थी वहीं से एक्सेस होंगे। उसके बाद आप इन Guess पेपर्स को ओपन करने के बाद इसको अपनी गूगल ड्राइव में शेयर भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आप में से कभी किसी ने ये Guess पेपर्स के लिए पहले पेमेंट नहीं की है तो आप लोग इस Guess पेपर्स के लिए पेमेंट करके इसको परचेज भी कर सकते हैं।
पाइथन की Guess पेपर्स की कॉस्ट थ्री हंड्रेड रुपीज़ है स्टूडेंट्स। ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ की आपको ऑनलाइन पेमेंट करनी होगी। मैं आपको दोनों Guess पेपर्स प्रोवाइड कर दूंगा और जिसमें ऑब्जेक्टिव भी है एंड सब्जेक्टिव भी है। मैं फिर से बता रहा हूं कि ऑब्जेक्टिव वाला जो पोर्शन है वो पूरी तरीके से इंग्लिश में है और सब्जेक्टिव वाले पोर्शंस में मिक्स्ड लैंग्वेज में लिखा गया है। इंग्लिश में तो सारा कंटेंट है ही, इंग्लिश में तो सभी कुछ बना है, हिंदी के मैक्सिमम क्वेश्चंस कन्वर्ट किए गए हैं इंग्लिश टू हिंदी में। तो बच्चों ये पाइथन का Guess पेपर्स है और अगर आपको इसके लिए 300 की पेमेंट करनी है तो आप मेरे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम और यूपीआई और भीम ऐप के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। तो ये आसान है, पेमेंट करिए, स्क्रीनशॉट भेजिए और आपके Guess पेपर्स आपकी मेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा। इसी के साथ एक छोटी सी चेतावनी भी, ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स या ऐसे बहुत सारे चैनल्स हैं जो मेरे Guess पेपर्स को स्क्रीनशॉट या फिर किसी तरीके से कॉपी कर कर अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं। बड़ा हास्यप्रिय है कि आप लोग अपने अपने ग्रुप में मेरे नोट्स को शेयर कर रहे हैं, जो कि एक प्रकार का इलीगल सेंस है। बच्चों ये जानना बहुत ही सिंपल है कि यदि कोई चैनल या फिर कोई इंस्टीट्यूट इतना भी सक्षम नहीं है कि वो आपको अपने दिए बनाए हुए नोट्स से पढ़ा सके, तो लानत है उस पर। आप उसे सब्सक्राइब करिए और उसको तुरंत अनसब्सक्राइब करने के बाद एक तरह से छोड़ दीजिए, बिकॉज वो आपके लायक सक्षम ही नहीं है कि वो आपको अपने बनाए हुए नोट्स से पढ़ा सके। इसी कारण से बच्चों मैंने इस Guess पेपर्स में बहुत सारी चीज़ें चेंज कर दी हैं। आप लोगों को ये Guess पेपर दो पार्ट में मिलेगा, कुछ हिस्सा अभी और कुछ हिस्सा कुछ समय बाद। अभी Guess पेपर का मैंने 60% डेटा अपडेट कर दिया है, जो कि आप ड्राइव से देख पाएंगे। उसके बाद ये पीडीएफ अपग्रेड कर दी जाएंगी और बचे हुए सवाल जो कि Guess पेपर का सेकंड पार्ट है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएंगे। जो जेन्युइन बायर हैं, जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए परेशान होने की कोई दिक्कत नहीं होगी, उनको पता भी नहीं रहेगा और उनका Guess पेपर्स फुल वर्जन में अपने आप अपग्रेड हो जाएगा। जो चीटर्स हैं उनके पास जो लोग नोट्स खरीद रहे हैं और दूसरे को भी सेल कर रहे हैं सस्ते दामों में, उनके लिए ये एक बहुत ही बड़ा दिक्कत में ऑप्शन रहेगा। तो बच्चों एक बार फिर से आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपको कभी भी कोई ऐसे चैनल या फिर ऐसे ग्रुप के बारे में सूचना मिलती है तो मुझे ज़रूर उसके बारे में बताएं, मेरे द्वारा लीगल एक्शन लिया जाएगा। इसी के साथ जय हिंद, गुड बाय, टेक केयर।